हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, ssc ने phase 9 2021 Selection Post के कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का question paper के साथ फाइनल answer key आयोग के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है और इसकी जानकारी ssc ने एक नोटिस के जरिए दिया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को उसी नोटिस के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। इसके साथ ही मैं आपको यह भी बताने वाला हूँ कि आप अपना question paper और answer key किस तरह से देखोगे और उसका print आउट किस तरह से लोगे। तो अगर आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यही वो नोटिस है जिसमें question paper और answer key से संबंधित सारी जानकारियां दी हुई है। और इस नोटिस में लिखा है, staff selection commission declare the result of computer based examination phase 9 2021 selection post examination that is matriculation, higher secondary and graduate and above level on 1st of July 2022 and shortlisted the candidates for next stage of scrutiny. इसका मतलब यह है कि कर्मचारी चयन आयोग ने 1 जुलाई 2022 को phase 9 2022 Selection Post के कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का रिजल्ट जारी कर दिया है, जो कि मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन और इसके ऊपर के लेवल का है। इसके साथ ही नेक्स्ट स्टेज के जांच के लिए कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट भी कर दिया गया है। इसके बाद है, in order to ensure greater transparency in the examination system and in the interest of candidates the commission has uploaded the final answer key along with the question paper on the website of commission on thirteenth of July 2022। मतलब परीक्षा प्रणाली में अधिक पारदर्शिता सुनिश्चित करने और उम्मीदवारों के हित में आयोग ने 13 जुलाई 2022 को आयोग के वेबसाइट पर question paper के साथ फाइनल answer key अपलोड कर दिया है। इसके बाद है, the candidate may take a print out of their respective question paper along with the final answer key by using the link given below. मतलब कि कैंडिडेट नीचे दिए हुए लिंक का उपयोग करके फाइनल answer key के साथ अपने संबंधित question paper का print आउट ले सकते हैं। तो अभी मैं आपको एक लिंक दिखाने वाला हूं जो कि इस नोटिस के नीचे ही दिया हुआ है। इसके साथ ही मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि किस तरह से उस लिंक का यूज करके आप अपना question paper और answer key चेक करोगे और उसका print आउट लोगे। इसके बाद इस नोटिस में लिखा है, this facility will be available for the candidates for a period of 1 month that is from thirteenth of July 2022 5 PM to twelfth of August 2022 up to 5 PM। इसका मतलब यह सुविधा कैंडिडेट्स के लिए एक महीने की अवधि के लिए यानी 13 जुलाई 2022 के शाम के 5 बजे से लेकर 12 अगस्त 2022 के शाम के 5 बजे तक उपलब्ध होगी। तो अगर आप अपना question paper या answer key देखना चाहते हो या print आउट लेना चाहते हो तो 13 जुलाई से लेकर 12 अगस्त 2022 तक देख ले और print आउट ले ले, क्योंकि इसके बाद इसे आयोग के वेबसाइट से हटा दिया जाएगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आप अपना question paper और answer key किस तरह से देखोगे और print आउट लोगे। तो इसके लिए लिंक इसी नोटिस में दिया हुआ है, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हो। सेम यही लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, जिसके हेल्प से आप अपना question paper और answer key देख सकते हो और print आउट ले सकते हो। तो आपको करना यह है कि सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहां पर जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे। ये पेज staff selection commission का ही एक पेज है यहाँ पर आपको कैंडिडेट लॉगिन लिखा हुआ देखने को मिलेगा। इसके नीचे आपको रोल नंबर फिल करना है। रोल नंबर के नीचे आपको अपना पासवर्ड फिल करना है। रोल नंबर और पासवर्ड दोनों एडमिशन सर्टिफिकेट के अनुसार फिल करना है। तो अपने एडमिशन सर्टिफिकेट वाले रोल नंबर और पासवर्ड को यहाँ पर फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे, आपके सामने आपका question Paper और answer key सारा चीज खुलकर आ जाएगा, जहां से आप अपना question Paper answer key सब चेक कर सकते हो और इसके साथ ही आप print आउट भी ले सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।